बिहार के मुझफर पूर्जुले में एक महिला ने पती की प्रतार्णा और उसके अवैद संबंदों से तंग आकर मौत को गले लगा लिया जहर खाने से पहले उसने एक वीडियो भी रिकॉर्ड किया और कहा कि मैं जा रही हूँ आप खुश रहिएगा मैंने आप से बहुत महिला को कुछ समय पहले पती की एक पैंडराइफ मिली थी इसमें उसके कई महिलाओं के आपती जुनक वीडियो मिले थे पीडित महिला की तहरीर पर पुलिस ने केस दर्च कर लिया है जिले के अहियारपूर थाना छेतर के कोल हुआ के मुझफर पूरी निवासी अजमत की शादी 23 साल अप्रेल में जाहिर जावेद से हुई थी पती जावेद मध्यपरदेश के भोपाल में सिविल इंजुनियर है मृतका की पिता ने बताया की श्रादी के बाद बेटी को पती के अवैद संबंदो के बारे में पता चला था इसके बाद उसने पती पर नज़र रखनी शुरू की तभी उसको पती की एक पेंडराइब मिली उसमें कई महिलाओं के साथ उसके आपती जुनक वीडियो थे इस पर उसने विरोध किया तो पती ने मारपीट कर निशुरू कर दी जानकारी मिलने पर माईके वालों ने कई बार दोनों को समझा कर विवार शांत कराया वहीर अविबार दोपहर महिला अपने माईके में थी उसने अपने माता पिता को एटियम से पैसा निकालने के लिए भेज दिया वापस आने पर उन्होंने अपनी बेटी को कमड़े में पड़ा देखा और आननफानन में अस्पताल में भर्ती कराया जहां उसकी मौत हो गई थी पिता का कहना है कि शादी के बाद दामाग बेटी को सस्तुराल नहीं ले गया उसे गरम चौक के पास एक किराय के मकान में रखता था कहता था कि भोपाल में नौकड़ी करता है लेकिन काफी दिनों से यही था उसने बेटी का वाटस्टैब हैक कर रखा था जब भी बेटी से कोई कोपनिय बात करते थे तो उसे पता लग जाता था इसके बाद वो बेटी के साथ मारपीट करता था मरने से पहले आजमत ने एक वीडियो भी बनाया इसमें वे जहर का पैकेट हाथ में लिए दिखाई दे रही है और कह रही है कि आप तो यही चाते थे ना मैं जा रही हूँ आप खुश रहिएगा